नमस्कार, Hashtag News में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ अभिमन्यु। जैसे आपको Hashtag News के माध्यम से पता चली गया कि बीजेपी ने नई टीम का गठन किया है, जिसमें जम्मू डिवीज़न, कश्मीर डिवीज़न के इंचार्ज और हर डिस्ट्रिक्ट के प्रभारी, सह प्रभारी की लिस्ट जो आई थी वो हमने आपको Hashtag News के माध्यम से बताई है। उसी में से जो आर एस पुरा के Parbhari अयोध्या जी आज हमारे साथ हैं और उन्हीं से हम पूछेंगे कि उनको ये जो नया पद, नया कारोबार दिया गया है पार्टी तरफ से, उनका क्या कहना है इस बारे में और आर एस पुरा के बारे में हम कुछ बातें करेंगे उनसे। बहुत बहुत स्वागत है अयोध्या जी आपका।
धन्यवाद अभिमन्यु जी।
सर, आपको तो पहले बहुत बहुत मुबारकबाद है कि आपको पार्टी ने दोबारा से पिछला आपका कार्यकाल देखते हुए दोबारा से प्रभारी आर एस पुरा का बनाया, तो आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे में?
पहले तो मैं सबसे पहले अपने जो श्री नेतृत्व हमारा यहाँ पे है, हमारे प्रधान रविंदर रैना जी, संगठन मंत्री माननीय श्री अशोक कौल जी और जो हमारे जितने भी सीनियर लीडर हैं, मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझ पर एक फेथ करते हुए, मैं एक टर्म जो मेरा पहले वहाँ पे प्रभारी का था, तो मैंने वो अपना टर्म जो वो वहाँ पे निभाया, उससे मुरे मेरे उस टर्म में जैसे डीडीसी के इलेक्शन वगैरह हुई है, उससे पहले मैंने वहाँ पे संगठन की पूरी रचना जो वहाँ पे बनाई है, उसी मेरे उसी दायित्व को देखते हुए उन्होंने मुझ पर यकीन किया है और उन्होंने मुझे दोबारा जो है दायित्व जो है वो एज ए प्रभारी के रूप में आर एस पुरा में दिया है। मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा और हैशटैग का भी मैं धन्यवाद करना चाहूँगा, आपके माध्यम से लोगों को ये चीज़ जो है वो पता चलेगी।
आपको बहुत बहुत मुबारकबाद है इस चीज़ के लिए। और आपका जो पीछे कार्यकाल था उसमें डीडीसी के इलेक्शन हुए और आपने वहाँ पे अच्छा काम करने के बाद आपको पार्टी ने देख के दोबारा से ये दायित्व दिया। अब आगे आपकी क्या रणनीति रहेगी दोबारा से आर एस पुरा के लिए?
जिस तरह से पहले भी मैंने वहाँ पे जो हमारे जिला अध्यक्ष है वहाँ पे और वहाँ पे पूरा जो संगठन है हमारा, मेरे पूरे उस आर एस पुरा में, आर एस पुरा बेसिकली एक नाम है, लेकिन मेरे उसमें तीन कॉन्स्टिट्यूंसी जो वो विधानसभा की पड़ती हैं और डीडीसी की वहाँ पे पाँच कॉन्स्टिट्यूंसी थी। तो वहाँ पे जिस तरह से पार्टी ने पूरे हम कार्यकर्ताओं ने मिलजुल कर वहाँ पे काम किया और पार्टी को वहाँ संगठन को हमने आगे बढ़ाया, तो मुझे लगता है मेरे उसी चीज़ को देखते हुए, उसी दायित्व को देखते हुए कि मैंने कैसे उस काम को वहाँ पे हैंडल किया और हमने पाँच में से वहाँ पे चार सीटें जो है वहाँ जीती हैं और पाँचवीं सीट भी हमने जो है मात्र ग्यारह वोट से हारी है। तो कहने का मतलब आने वाले दिनों में जिस तरह से पार्टी ने मुझे दोबारा ये दायित्व दिया है, मेरी कोशिश यही होगी कि जहाँ पे हमारी कमी रही है इन पिछले टर्म में, हम उन कमियों को पूरा करेंगे और लोगों के साथ पूरे मिल बैठ के इस संगठन को कैसे आगे बढ़ाया जाए, भारतीय जनता पार्टी को आगे कैसे बढ़ाया जाए, और हम इन सब कामों को वहाँ पे देखने की ज़रूरत है।
सर, जैसे कि आपने बताया कि चार सीटें आपने वहाँ पे जीती हैं आप ही के कार्यकाल में जब आप प्रभारी थे पीछे, और एक सीट जो है आपने ग्यारह वोटों से मात्र हारी है। तो वहाँ से टोनी जी जो जीत के आए डीडीसी के कैंडिडेट, उन्होंने अभी किसान रैली निकाली थी, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? आरएसपुरा का जो चावल है वहाँ पे किसान काफ़ी है और वहाँ का चावल जो है विश्व प्रसिद्ध है, आपको पता ही है वहाँ पे काफ़ी एग्रीकल्चर लैंड है, काफ़ी किसान है। तो वहाँ पे उन्होंने टोनी जी ने उनके अध्यक्षता में कल रैली निकली थी, तो अब उस बारे में क्या कहेंगे?
ये जहाँ पे जिस तरह पिछले दिनों नरेंद्र भाई मोदी जी मन की बात में अपनी बात कर रहे थे, तो वहाँ पे हम भी वहाँ पे मन की बात सुन रहे थे। वहाँ पे उसी वक्त किसानों को दो दो हज़ार रुपये जो है वो उनके अकाउंट में आया। किसान बहुत खुश थे। ये तो राजनीति है कि वहाँ पे किसानों को भड़काया जा रहा है, जबकि वहाँ पे हमारे जो बासमती चावल हैं वो हमारे पूरे विश्व प्रसिद्ध में चावल हैं। किसानों को चाहिए कि अपने उस बासमती चावल को हम कैसे बाहर की स्टेटों में हम इसको भेजें और किस तरह से किसान उससे अच्छा पैसा कमा सकें। हमारे किसानों को उस तरफ ध्यान देना चाहिए, ना कि जो लोग इसको बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं और सड़कों पे लेके आ रहे हैं। मुझे लगता है ये हमारे Jammu कश्मीर के लिए एक अच्छी बात नहीं है।
जैसे किसान रैली कल निकली और आज नगर कीर्तन निकला, उसमें भी और आज नगर कीर्तन में भी कुछ ऐसे गाने बज रहे थे जिसमें कुछ लाइनें ऐसी हैं, सिद्धू मूसेवाले के वो गाने थे जिसमें कहा गया है कि धक्के नाल जिन्नू दब लोगे कश्मीर दे वर्गा नी। ये गाना बज रहा था कल, किसान जो रैली निकली आरएसपुरा में उस उसमें भी बज रहा था और आज नगर कीर्तन में भी बज रहा था। कश्मीर को वो लोग ये बता रहे हैं, सिंगर्स जो हैं सिद्धू मूसेवाले जैसा, कि कश्मीर को धक्के से दब्बा है इंडियन गवर्नमेंट ने। अब उस बारे में क्या कहना चाहते हो? हम Jammu कश्मीर के निवासी हैं तो हमें तो ऐसा कुछ नहीं लगता, हम हिंदुस्तानी हैं, पर वो लोग ऐसा आगे प्रिटेंड कर रहे हैं, बता रहे हैं कि धक्के नाल दब्बिया। आप आप क्या कहोगे इस बारे में?
जब से 370 और पैंतीस Jammu कश्मीर में से ख़त्म की हुई है, तब से जो राजनीति अलग जो हमारी विपक्ष की पार्टियां थी वो बौखला चुकी हैं। उन्होंने कुछ राजनीति को अपने बढ़ाने के लिए उन्होंने इस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं और मुझे लगता है कि ऐसे गाने जो हैं वो नहीं बजने चाहिए, खास करके किसानों की रैली में, क्योंकि ये जो गाने हैं ये हमारे लोगों को भड़काने के लिए गाने हैं और ऐसे गाने नहीं होने चाहिए।
जी।
सर, जैसे कि आपके कार्यकाल में पीछे आप पहले Parbhari थे तो डीडीसी इलेक्शन हुए थे आरएसपुरा में, जिसमें आपने चार सीटें जीती और जो एक सीट हारी है मात्र ग्यारह वोटों से आपने जो कहा वो हारी है। तो अब आपको दोबारा कार्य दिया गया है पार्टी की तरफ से Parbhari का आरएसपुरा का, तो आगे आने वाले वक्त में जब भी असेंबली के इलेक्शंस होंगे विधानसभा के, उसमें तीन सीटें आरएसपुरा से आती हैं, तो आपकी उसमें क्या रणनीति रहेगी, किस हिसाब से आपकी रणनीति रहेगी कि आप लोगों का विश्वास किस तरह से ले पाओगे कि आप तीनों सीटें जीतोगे, या क्या लगता है आपको कितनी जीत सकते हो?
हाँ, जिस तरह से हमने पिछले दिनों में चार सीटें वहाँ से जीती और पाँचवीं सीट जो मात्र ग्यारह वोटों से हमने हारी है, तो मुझे लगता है कार्यकर्ताओं ने वहाँ पे बहुत अच्छी तरह से काम किया। वहाँ पे जिस तरह से हमारे जिला की पूरी टीम है, पांच मंडल है हमारे, पांचों मंडलों की टीम है, वहाँ पे हमारे सात मोर्चे हैं, हमारे सात मोर्चों की टीम है। जिस तरह से कार्यकर्ताओं ने वहाँ पे तन मन धन से काम किया है, मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में भी हमारे कार्यकर्ता जो है वो पूरा सबका साथ सबका विकास को लेकर, नरेंद्र भाई के इस नारे को साथ को लेकर हम लोगों के बीच में जाएंगे। और जो नरेंद्र भाई मोदी जी की तरफ से, जो प्रधानमंत्री की तरफ से जो स्कीमें हैं, हम उन स्कीमों को भी लोगों के बीच में लेके जाएंगे। जहाँ कहीं कमी रही है हम उस कमी को भी दूर करने की कोशिश करेंगे। अभी सबसे बड़ी एक स्कीम जो है वो आयुष्मान योजना की है, पाँच पाँच लाख रुपए की स्कीम है, इंश्योरेंस की स्कीम है। मुझे लगता है कि हमें उस स्कीम को पूरे तरीके से लोगों के बीच में लेके जाना चाहिए और लोगों को उसका फ़ायदा मिलना चाहिए। मैं अपने जितने भी कार्यकर्ता हैं वहाँ सबको यही कहूँगा कि ऐसी स्कीमों को लोगों को बताएं और लोगों को उनके लोग जो है वो कार्ड बना के दें, ताकि आने वाले दिनों में इलेक्शन में हमें उन चीज़ों का वो फ़ायदा हो सके। और आपने देखा कि किस तरह से लोग जो है वो नरेंद्र भाई मोदी की गवर्नमेंट से खुश हैं। वो मैं इसलिए आपको कहना चाहता हूँ कि हम तीनों की तीनों सीटें जो विधानसभा की हम जीतेंगे, उसके कारण है दो सौ रुपये की मात्र कांग्रेस के समय में पेंशन मिलती थी, आज दो सौ से एक हज़ार रुपये पेंशन जो है वो भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र भाई मोदी जी की सरकार दे रही। आयुष्मान योजना नरेंद्र भाई मोदी जी की सरकार दे रही है। बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ की स्कीम नरेंद्र भाई मोदी जी स्कीम दे रहे हैं। और भी उज्ज्वला योजना के तहत लोगों को फ्री में जो सिलेंडर मिले थे, गैस फ्री में लोगों को मिली थी, उसके कारण भी जो है वो हम वहाँ पे एक अच्छा काम जो है कार्यकर्ता कर रहे हैं। आपने पिछले दिनों देखा जैसे कोविड नाइन्टीन था, कौन लोग लोगों के बीच में थे? हमारे भारतीय जनता का पार्टी के कार्यकर्ता। उसी का फ़ायदा हमें डीडीसी इलेक्शन में मिला और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में हमारे कार्यकर्ता जो हैं वो लोगों के बीच में जाकर काम करेंगे और हम वहाँ से तीनों की तीनों सीटें जो है, जब भी इलेक्शन होगी, हम तीनों की तीनों सीटें जो है वो विधानसभा की वहाँ से जीत के पार्टी की झोली में डालेंगे।
सर, जैसे कि आरएसपुरा का जितना भी क्षेत्र आपको पता है, ये सारा बॉर्डर एरिया पड़ता है। यहाँ पे हर तीसरे दिन पाकिस्तान सीज़ फायर का उल्लंघन करता है, शेलिंग होती है, मोटार शेलिंग होती है और वहाँ के लोग काफ़ी दुखी हैं इस चीज़ से, काफ़ी परेशान हैं कि कभी भी कोई टाइम नहीं, कोई वक्त नहीं, बेवक्त कभी भी वहाँ से शेलिंग हो जाती है। वहाँ पे लोगों की इस चीज़ की तकलीफ़ को कैसे देखते हैं आप लोग कि वहाँ के स्थानीय लोगों के लिए कितनी दिक्कत होती है, रात को कभी भी दो बजे शेलिंग हो जाती है, कभी भी किसी भी वक्त शेलिंग होती है, तो वहाँ का बॉर्डर का जो ये एरिया पड़ता है, वहाँ के निवासियों के लिए आप लोग क्या सोच रहे हैं?
2014 से पहले जो सरकारें थी कांग्रेस की, जब जो पाकिस्तान की तरफ से जब गोलीबारी होती थी तो हमारे जहाँ से सफ़ेद झंडा लेके लहराते थे। तो मुझे लगता है कि 2014 के बाद जब से नरेंद्र भाई मोदी जी की सरकार आई है और राजनाथ सिंह जी पहले होम मिनिस्टर थे, उसके बाद अभी अमित शाह जी होम मिनिस्टर हैं, मुझे लगता है जब से इन्होंने कमान संभाली है तो पाकिस्तान की इतनी अब ज़रूरत नहीं है कि वो यहाँ पे शैलिंग कर सके। लेकिन जब भी कभी ऐसी बात होती है, अगर वहाँ से एक गोली चलती है तो जहाँ से हमारे जवान जो है वो दस गोलियों का जवाब देते हैं। मुझे लगता है कि पाकिस्तान को ये समझ आ चुकी है कि अब जो अभी का जो भारत है वो नया युग है, वो पुराने वाला भारत नहीं है जब कांग्रेस की सरकारें होती थी। अब एक गोली जहाँ से चलेगी तो दस गोलियों का जवाब मिलेगा। तो मुझे लगता है कि हम बॉर्डर के एरिया में जिस तरह से अभी सरकार वहाँ पे बंकर वगैरह जो है वो सब बना रही है, मुझे लगता है कि ये वहाँ के लोगों के लिए बहुत अच्छी सुविधा रहेगी कि कभी अगर भगवान ना करे कभी कोई ऐसी शैलिंग होती है या कोई ऐसा कोई कारण होता है तो लोगों को कम से कम बंकर में अपना बचाव करने के लिए वो जगह जो है वो मिल जाएगी।
बहुत बहुत मुबारकबाद आपको दोबारा से प्रभारी बनने के लिए और हम चाहते हैं आने वाले वक्त में जैसे आपने चार सीटें जीती हैं, आपको लोगों का आगे सहयोग मिले और आप वहाँ के लोगों के स्थानीय निवासियों के लिए जो भी उनकी तकलीफ़ों से उनको निजात दिलवाएँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद Hashtag News से बात करने के लिए।
धन्यवाद अभिमन्यु जी, और हैशटैग को भी मैं धन्यवाद देता हूँ कि आप लोगों ने जहाँ पे आके मुझसे बात की। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत। ये थे अयोध्या गुप्ता जी हमारे साथ बात करते, जिनको पार्टी ने दोबारा से आर एस पुरा का प्रभारी बनाया है और इन पे ज़िम्मेदारी दी है। इन्होंने बताया कि ये किस तरह से इस ज़िम्मेदारी पे आगे खरे उतरेंगे और आर एस पुरा के किसानों के लिए, वहाँ के स्थानीय निवासियों के लिए, बॉर्डर एरिया के जो लोग हैं उनके लिए हर मुद्दे पे इन्होंने बात की और बेबाकी से अपना जवाब दिया। हम धन्यवाद करते हैं इनका और आप देखते रहिए Hashtag News. मेरे को दीजिए इजाज़त। मैं अभिमन्यु सहयोगी साहिल गुप्ता के साथ Hashtag News के लिए। जय हिंद, जय भारत।